दक्षिनेश्वर काली मंदिर कॉलकता सहर के दक्षिनेश्वर में इस्थित है जिसे हम काली घाट के नाम से भी जानते हैं इसकी दूरी हाबड़ा से करीब 15 किलो मीटर है अगर आप यहां से बस से जाना चाहें तो इसका जो चार्ज है वो 11 रुपया है 11 रुपया चार्ज दे कि आप आसानी से काली घाट मंदिर जा सकते हैं यह काली मातक का एक मंदिर है जिसे इनके एक भकत द्वरा बनवाया गया है जो काली घाट मंदिर में आम तोड़ पे आपको हर समय भीर देखने को मिलेगी अगर आप नवड़ातरा का समय आते हैं तो आ 300 मेटर के अजपास हैं यहाँ आपको दुनों तरफ दुकाने मिलेगी अगर आप यहाँ से कुछ पर्चेज करना चाहते हैं तो पर्चेज कर सकते हैं लेकिन इसलिए आपको बारगेन करना होगा जो अंदर आपको यह मंदिर दिख रहा है यह मंदिर यहाँ से आप परसाथ क privately हमें फैसी इस की बहतीं को चाहते हैं चाहते हुं अगर आप पूजापाथ यह करिवान करीशर ओए किसी भी चीज की आप पूजा करवाना चाहें तो यहाँ पूजा करवा सकते हैं यहाँ कई और मंदिर है और नहानी के लिए अस्नानागार अलग से काली घाट के नदी वाले टटपे हुगली नदी के टटपे बना हुआ है यह जो आप देख रहे हैं यह है मंदिर का गुंबन और यहाँ से माकाली के दर्शन के लिए यह लंबी लाइन लगती है अगर आप नौर्मल के दिनों में आए तो कंभीर आपको देखने को मिलेगी लेकिन अगर आप नवरातरा के समय आएंगे तो आपको कुछ ज़्यादा ही लंबा लाइन देखने को मिल जाएगा इस मंदिर का कोई भी इंट्री चार्ज नहीं है लेकिन यहाँ अगर आप फैस्टिवल के समय आ रहे हैं तो आपको लंबा लाइन का इंजार करना होगा इसके लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ लंबी लंबी लाइने लगी है और यहाँ जो प्रसाद के रूप में जो फूल चारता है वो अरूल का फूल होता है यह मंदिर परिशर का में इंट्रेंस है लेकिन आपको कई सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो आपको प्राइबेट कोटा जैसे आप देख रहे हैं यह हैं यह प्राइबेट कोटा से आपको बोलेंगे कुछ पैसे लेके आपको अंदर मंदिर में राइक इंटी करा लेंगे जो क जो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक हो चल को